अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है Zia Kamal, मैं हूं एक freelancer from last four years और मैं काम करूं website डिज़ाइनिंग और मार्केटिंग के ऊपर। अक्सर मेरी वीडियोस के नीचे आपने भी देखा होगा और मेरे इनबॉक्स में तो होता ही है कि भाई जब आपके पास क्लाइंट आता है तो वो क्या कहता है, उसके जीमेल अकाउंट मांगना कि नहीं मांगना, website के लॉगिन हम उससे कैसे मांग सकते हैं। इस तरह के बहुत सारी छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जो website डिज़ाइनर्स को तंग कर रही होती हैं कि भाई ये प्रोसेस क्या है, जब आपने ऑर्डर लेके आना है अपने क्लाइंट को किस तरह क्या बातें किस तरह बतानी है, वो सारी बातें वन बाय वन आज की वीडियो में कोशिश करूंगा क्लियर करूं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा डिमांड किया जा रहा था तो मैंने सोचा इस पर कंप्लीट वीडियो बनाई जाए। So first of all depend करता है आप कौन सी मार्केट प्लेस पे काम करें। मैं उसको एक जनरल टॉपिक रखूंगा, चाहे आप अपवर्क पे हैं, चाहे फाइवर पे हैं, चाहे आप लिंक्डइन से क्लाइंट उठा के ला रहे हैं, लेकिन हम website की हद तक बात करेंगे। ये मैटर नहीं करता आप कौन सी मार्केट प्लेस पे हैं, website आपने एक तरीके से बनानी है। सिर्फ थोड़ा सा फ़र्क होगा कि आपको मैसेजेस गिग पे आ रहे हैं, आपने बिड की है या नहीं की, या आपने व्हाट्सएप से क्लाइंट उठाया या आपने फेसबुक से क्लाइंट है, उससे कोई इतना फ़र्क नहीं पड़ता website डिज़ाइनिंग पे। उसके बाद जो मेन काम है वो शुरू होता है। तो कार्रवाई आपने ये करनी है कि क्लाइंट आपके पास आया आपकी बिड पे या किसी भी तरह, उसको चाहिए एक website. So first of all आपने उसकी रिक्वायरमेंट को एनालाइज करना है कि उसको चाहिए क्या और मैं वो कर सकता हूँ कि नहीं कर सकता। लाइक समटाइम क्लाइंट को ये भी नहीं पता होता कि उसने WordPress पे website बनानी है या उसने लारावेल पे बनानी है, उसने कस्टम कोडिंग बनानी है। वो बस आके इतना रिक्वायरमेंट कहता है कि भाई मैंने ये बॉल पेन सेल करनी है, हर वीडियो में वैसे बॉल पेन हो जाती है फिर भी, और मुझे इस बॉल पेन को सेल करने के लिए एक website चाहिए, मुझे नहीं पता जैसे मर्जी बना के दो। तो उस पर डिपेंड कर रहा होता है कि आपकी एक्सपर्टीज़ क्या होती है। तो आपने अपनी जो स्किल के मुताबिक उसको website डिज़ाइन करके दे देनी है। आप वर्डप्रेस के एक्सपर्ट, आप लारावेल में हैं, आप कस्टम बनाते हैं, आप विक्स बनाते हैं, आप शॉपिफाई बनाते हैं, जो मर्जी बनाते हैं, आपने उसकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से उसको देखना शुरू कर देना है। लाइक मैं वर्डप्रेस पर अगर बनाता हूँ तो मेरे क्लाइंट की अक्सर रिक्वायरमेंट ही वर्डप्रेस होती है, बिकॉज मेरी गिग वर्डप्रेस के कीवर्ड को टारगेट कर रही होती है और मैक्सिमम website बनती भी वर्डप्रेस पे ही है। तो वर्डप्रेस पे आके मुझे बंदा एक कहता है कि भाई मुझे ये website बनानी है। समटाइम आके कहते हैं कि वर्डप्रेस पे बनानी है, समटाइम आके कहते हैं कि भाई इस सीएमएस पे बनानी है। अगर बनानी हो तो बना देते हैं, नहीं तो फिर उसको वहां से ही मना कर दिया जाता है। सेकंड थिंग, आपको पता चल गया, आपने सीएमएस डिफाइन कर लिया, आपने उसकी रिक्वायरमेंट को एनालाइज कर लिया, अब आपको पता होना चाहिए आती है कि नहीं आती। अब हम चलते हैं website की तरफ। उसमें जो मेजर क्वेश्चन आता है कि हर बंदा पूछता है कि भाई वो होस्टिंग खरीद के देते हैं, हमने खरीदनी होती है, उसी बजट में होती है या नहीं होती। तो भाई ये डिपेंड करता है आपके क्लाइंट पे। मैक्सिमम ये होता है कि होस्टिंग जो होती है वो क्लाइंट के पास ऑलरेडी होती है, यानी कि उन्होंने पहले कोई website बनाई होती है या उन्होंने परचेज़ की होती है, उनको कहीं से पता होता है कि होस्टिंग और डोमेन लेनी होती है, तो वो दोनों एक साथ परचेज़ कर लेते हैं और उसमें फिर आपको website बनानी होती है। अगर उनके पास नहीं है होस्टिंग तो आप उन्हें बता सकते हैं कौन सा होस्ट बेस्ट रहता है, और ये यहाँ पे आप एक ट्रस्ट गेन कर लेते हैं और ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद हो जाता है हर तरह से। मैं आपको बताता हूँ, फर्स्ट ऑफ ऑल आपने उनको बताना है कि ये वाली होस्टिंग आपकी website के लिए बेस्ट है। उसमें थोड़ी सी टेक्नोलॉजी की टर्म जरूर यूज़ कर लिया करो ताकि अगले बंदे को समझ आए इसको काम आता है। अब ये करना पड़ता है, क्या कर सकते हैं। उसके बाद आपने उसको बताना है ये वाली होस्टिंग बेस्ट है, इसमें आपको डोमेन फ्री मिलती है। यहाँ पे हम, मैं भी पर्सनली ये काम करता हूँ कि आप अपनी एफिलिएट होस्टिंग बेच सकते हैं। अगर आप होस्टिंगर से डायरेक्ट एफिलिएट है, जिस तरह मैं हूँ, अगर आपको चाहिए तो मुझे बताएं, मैं आपको website डिजाइनिंग में डिस्काउंट दे सकता हूँ। और उसमें फिर आप होस्टिंगर सेल करते हैं। अगर आप होस्टिंगर के अलावा भी सेल करना चाहते हैं या कोई और उनकी है तो इम्पैक्ट डॉट कॉम एक website है, वहाँ पर जाके आप अकाउंट बनाएं, एफिलिएट के लिए बेस्ट है। वहाँ पे डिफरेंट चीज़ों का एफिलिएट लिंक आपको मिल जाता है और एक डैशबोर्ड से मैनेज हो जाता है। अगर आपको चाहिए उस पर भी एक वीडियो तो मुझे कमेंट में बता देना।
आपने होस्टिंग और डोमेन के बारे में उसको प्रॉपर बताना है कि ये चीज़ होती है, फिर उन्हें लेके भी दे सकते हैं और उसके लिए आप उनसे अलग भी चार्ज कर सकते हैं, आप उनको एक पैकेज बना के भी दे सकते हैं या आप उनको ये भी कह सकते हैं कि आप जाके परचेज़ कर लें और मुझे उसके लॉगिन्स दे दें। Second thing, hosting domain client ने परचेज कर लिया, आपको पता है website क्या बनानी है। उसके बाद आपकी मेन डिजाइनिंग शुरू होती है। जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन रिपीट होता है उसमें ये भी होता है कि हम भाई लॉगिन कैसे मांगे, client बोलेगा भाई तू कौन है जिसे हम लॉगिन दें। मैक्सिमम ऐसा नहीं होता, वो आपको लॉगिन दे देते हैं और उसमें आपने ये करना होता है कि उसमें फिर WordPress सेटअप करना होता है। और उससे ज़्यादा अगर आपको client कोई कह रहा है कि ऐसे नहीं करना तो फिर उसको बोलेंगे भाई आप WordPress सिर्फ इंस्टॉल करें website पे, उसमें एक मेरे नाम का यूज़र बनाएं जिसमें मुझे एडमिन एक्सेस देने ताकि मैं आपकी website को डिज़ाइन कर। तो फिर एक कस्टमाइज यूज़र आपके लिए बन जाता है। मेन जो लॉगिन होते हैं होस्टिंग के या दूसरी चीज़ों के उसके पास ही रहते हैं, लेकिन मैक्सिमम ये होता है कि होस्टिंग के लॉगिन आपके पास आ जाते हैं और उससे आप website डिज़ाइनिंग शुरू कर लेते हैं। वो बेस्ट होता है, client ऐसे कर देते हैं। मैं प्रेफर ये करता हूँ कि उसको मैं कहता हूँ कि भाई एक सेपरेट जीमेल अकाउंट बनाएं, उसी से आप होस्टिंग परचेज करें और वो जीमेल अकाउंट आप मुझे दे दें। अगर जीमेल वगैरह लेने में कोई मसला हो रहा है तो फिर आप ये दूसरी तरफ जा सकते हैं। पर्सनली मैं क्या करता हूँ, उससे वीडियो कॉल पे बात करता हूँ, जूम या मीट पे, ताकि उसको पता चले कि इस बंदे को काम है, तो उसको बताता हूँ भाई ये ये website मैंने बनाई हुई है, तो फिर उसको प्रोसेस समझाते हैं, वो काफ़ी हद तक समझ भी जाते हैं, कोई ऐसा मसला नहीं है। लेकिन आप पासवर्ड चेंज ना कीजिएगा जो जीमेल वहाँ से आती है। अब जीमेल आपने एक बना ली, फिर उसकी एक क्रोम की प्रोफाइल मैं बना लेता हूँ। क्रोम की प्रोफाइल अगर आपको बनानी नहीं आती, सिंपल गूगल करें, सिंपल स्टेप है। क्रोम की प्रोफाइल में मैं जीमेल को लॉगिन कर देता हूँ और जीमेल लॉगिन करने के बाद आपका एक अलग सेटअप बन जाता है सिर्फ उस website के लिए। अब उस जीमेल के थ्रू आप सारी कॉन्फ़िगरेशन करेंगे ताकि client को भी आसानी हो। आपने client को ये बात समझानी है कि भाई मैं एक जीमेल के थ्रू सारे काम कर दूंगा। उसके बाद आपने जो जीमेल यूज़ करना है उसके अंदर सारे पासवर्ड भी सेव होंगे, उसके साथ ही सारी कॉन्फ़िगरेशन भी हुई होंगी। आपको सिर्फ एक ईमेल अपने क्रोम में लॉगिन करने की जरूरत होती है। ये उसको ज़्यादा कन्वीनियंट लगता है और इस पर वो मान भी जाते हैं। सिंपल एज it is, आपने जीमेल अपने पास प्रोफाइल में लॉगिन कर लिया, सेपरेट प्रोफाइल में। उसके बाद उस जीमेल में ही उस होस्टिंग के भी लॉगिन होंगे, तो आपने वहाँ से लॉगिन कर लिया। फिर आपने WordPress को सेटअप कर दिया। अब WordPress या कोई भी CMS आपने उस होस्टिंग पे सेटअप कर दिया, उसके जो पासवर्ड है वो भी जीमेल में आपने सेव कर दिए। सिंपल एज it is, मैंने अभी तक उनसे जीमेल लिया और उसके ऊपर सारा काम चला है, वो लॉगिन देते हैं। अभी यहाँ तक हमारा काम हो गया। तो अगर आपने प्रोजेक्ट माइलस्टोन वाइज किया तो उसमें आपका एक माइलस्टोन होगा कि मैं WordPress इंस्टॉल करूँगा, WordPress सेटअप करूँगा, तो यहाँ तक एक माइलस्टोन डन हो गया। Client को आपने अपडेट रखना है, ये बेस्ट वे होता है। आपने यूँ नहीं कि एक हफ्ते बाद जाके भाई आपकी website बन गई है, client को आपने अपडेट रखना है कि ये ये काम हो चुका है। उसके बाद आपने डिज़ाइनिंग पे आ जाना है। डिज़ाइनिंग आपने करनी है अकॉर्डिंग टू रिक्वायरमेंट, इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि जो बताई जाए। उसके बाद उस से सेम जीमेल पे मैं उसके अकाउंट जो प्लगइन्स होते हैं लाइक योस्ट SEO होता है या कोई भी गूगल साइट किट होता है, वो सारे मैं उसमें इंटीग्रेट कर देता हूँ। Client को जस्ट एक जीमेल की ज़रूरत हो तो वो अपने कंप्यूटर की प्रोफाइल में एक जीमेल को लॉगिन करेगा और उसके सारे पासवर्ड भी उस जीमेल में सेव होंगे, उसकी सारी website की कॉन्फ़िगरेशन उसमें सेव होंगी, उसका सारा जो website वाला खाता है, जो सिंपल website वाला, वो एक साइड पे हो जाएगा। जी, तो यहाँ तक आपने वेबसाइट्स के रिलेटेड सारी चीज़ें गैदर कर ली हैं, आपकी website डिज़ाइनिंग शुरू हो चुकी है। या अगर आप website डिज़ाइनिंग के बारे में थोड़ा सा और देखना चाहते हैं तो एक वीडियो मैंने बनाई है जिसमें मैंने बताया 2023 इसमें जो बेस्ट डिज़ाइन हैं जो आपको अप्लाई करनी चाहिए अपने न्यू website में, वो देख सकते हैं। और एक मैंने बड़ा डिटेल्ड आर्टिकल अपनी website पर लिखा हुआ है, उसका नाम है seven ways to deliver website to client. इधर कहीं आ भी रहा होगा, लिंक is in the description, ज़रूर पढ़िएगा। उसमें मैंने कुछ सात चीज़ें बताई हैं जो आपको website डिलीवर करने से पहले करनी चाहिए, जो आपको client को ज़्यादा पसंद आएंगी। Like उसमें मैंने कस्टमाइज्ड लॉगिन पेज और डैशबोर्ड का भी बताया हुआ है। इस तरह की कई सारी चीज़ें हैं जो आपको पढ़नी चाहिए और इस वीडियो में भी आपको काफ़ी कुछ मिल जाएगा। और उसके बाद यहाँ तक आपकी website design भी कंप्लीट होगी, आपने सबको डिज़ाइन कर लिया। अब आखिर में डिलीवर कैसे करना है, अगर आप फाइवर पे हैं या अपवर्क पे हैं तो आपने डिलीवर करते वक्त आपको सारे लॉगिन्स देने की जरूरत नहीं है, आप सिर्फ उसको ये बताएंगे कि आपने ये जीमेल लॉगिन करना है, इसमें सारे आपके पासवर्ड सेव है। उसके बाद एक स्क्रीनशॉट website का लाजमी लेना है, स्क्रीनशॉट फुल पेज का लेना है। उसके लिए मैं एक एक्सटेंशन यूज़ करता हूँ, यहाँ पे यार है कि फुल पेज स्क्रीन, वो ग्रे सा कैमरा बना होता है, उससे आपका पूरा एक website का स्क्रीनशॉट आ जाएगा जो आप ऐड करेंगे डिलीवर प्रोजेक्ट करने वाले उस पेज में, और उसकी वजह से आपके जो गिग पे या आपकी प्रोफाइल पे पोर्टफोलियो में वो इमेज नजर आएगी, वरना सिर्फ लिंक लगाएंगे तो उसमें इमेज नजर नहीं आएगी। उसके साथ आप जीटी मैट्रिक्स और पेज स्पीड इनसाइट दोनों website को यूज़ करें website की स्पीड टेस्ट के लिए, और उसका स्क्रीनशॉट भी आपने ऐड कर देना है। और एट दी एंड उसको एक वीडियो कॉल का ऑफर ज़रूर करें, तीस मिनट में आप उसको समझाएं कि आपकी website ऐसे ऐसे काम करती है। मैंने एक वीडियो और बनाई हुई जिसमें मैंने बताया कि मैं जो जनरल चीज़ें हर website को बनाने में करता हूँ उसके बारे में मैंने डिटेल में बात की हुई है, वो भी आप वीडियो I card से और इधर थंबनेल वगैरह से देख सकते हैं, मेरे चैनल में पड़ी हुई है। तो दोनों वीडियो बड़ी मज़े की हैं जो मैंने इस वीडियो में रिकमेंड की हैं, ज़रूर देखिएगा। और यहाँ तक आपका ये website का सारा प्रोसेस कंप्लीट होता है, इसमें कोई इतना बड़ा कोई मुश्किल चीज़ नहीं थी, सिंपल आपने जीमेल के थ्रू काम करना था, डिपेंड करता है आपके client जिस तरह सेटिस्फाई आप उस तरह काम करेंगे। और अगर आपके और कोई क्वेश्चंस हैं रिलेटेड टू this process आप कमेंट में करें, मैं वन बाय वन आंसर भी करूंगा। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, अल्लाह हाफिज़।